भारत में कोरोना वायरस के तीन लाख से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं। वहीं 8,890 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। इस बीच केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस के बुखार, जुकाम, खांसी जैसे लक्षणों में अब कुछ नए लक्षण जोड़े हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने सूंघने की क्षमता में कमी आना और स्वाद में कमी आना को कोरोना के लक्षण में शामिल किया है। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली सरकार को फटकार लगाई थी। सुप्रीम कोर्ट की तीन न्यायाधीशों की पीठ ने शुक्रवार को दिल्ली में कोरोना वायरस मरीजों के समुचित उपचार और शवों के साथ गरिमापूर्ण सलूक नहीं होने को लेकर सुनवाई की। बता दें कि कोर्ट ने इस मामले का स्वतः संज्ञान लिया था। तो वहीं आज यानी शनिवार को दिल्ली हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार को कोरोना मरीजों के लिए बेड और वेंटिलेटर की संख्या को बढ़ाने के निर्देश दिए हैं, ताकि कोरोना मरीजों को स्वास्थ्य सुविधाएँ मिल सके। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने शनिवार को कहा कि सरकार ने निजी लैब द्वारा किए जाने वाले कोविड 19 की जाँच की कीमत चार हज़ार पाँच सौ रुपये से घटाकर दो हज़ार दो सौ रुपये कर दी है। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा, अस्पतालों से वायरल ट्रांसपोर्ट मीडिया के ज़रिए मुँह की लार के नमूने एकत्रित करने के लिए दो हज़ार दो सौ रुपये लिए जाएँगे, जबकि घर से मुँह की लार के नमूने एकत्रित करने के लिए दो हज़ार आठ सौ रुपये लिए जाएँगे। इससे पहले इसके लिए क्रमशः चार हज़ार पाँच सौ रुपये और पाँच हज़ार दो सौ रुपये लिए जाते थे। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि निजी लैब अधिकतम इतना ही शुल्क ले सकते हैं। जिलाधीश कीमतों को और कम कराने के लिए निजी लैब से बातचीत कर सकते हैं। उन्होंने कहा, अगर निजी लैब इससे अधिक का शुल्क लेते हैं तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कोरोना काल में कंपनियाँ सैलरी कटौती और कर्मचारियों को पिंक स्लिप पकड़ाने के अलावा कॉस्ट कटिंग के लिए अन्य विकल्पों को भी खोजने लगी है। अब बुलेट मोटरसाइकिल निर्माता कंपनी रॉयल एनफील्ड ने भी इस महामारी में एक बड़ा फैसला लिया है। कंपनी ने अपनी दर्जनों क्षेत्रीय कार्यालयों को बंद करेगी। कर्मचारियों को जारी किए गए एक सर्कुलर में जानकारी दी गई है। बिजनेस अखबार लाइव मिंट ने अपनी एक रिपोर्ट में इस सर्कुलर के हवाले से लिखा कि रॉयल एनफील्ड गुरुग्राम, चेन्नई, बेंगलोर, मुंबई, झारखंड, हैदराबाद, भुवनेश्वर और अन्य जगहों पर अपने कार्यालयों को बंद कर रही है।